अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my channel. तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Robert frost की एक poem the road not taken. The road not taken is a simple and very thematic poem in Robert Frost poetry. Robert Frost अपनी पोएम में बहुत ही सिंपल वर्डिंग यूज़ करते हैं और बहुत ही डीप मैसेज देते हैं। Robert frost एक अमेरिकन पोइट हैं। आज हम उनकी poem the road not taken पढ़ेंगे और देखेंगे कि उन्होंने इसमें क्या मैसेज दिया है। जैसा कि वो बहुत ही थीमेटिक एंड सिंबलिस्टिक पोएम्स लिखते हैं, लेकिन वर्डिंग उनकी बहुत सिंपल सी होती है और अंडरस्टैंडेबल होती है। तो चलें शुरू करते हैं the road not taken. सब फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसके टाइटल को समझ लेते हैं कि इसमें क्या मीनिंग दिया गया है। The road not taken means ऐसा रास्ता, ऐसा रोड जो हमने ना चुना हो। मतलब कि ये उस रास्ते की बात कर रहे हैं जो रास्ता हमने नहीं लिया या जिस रास्ते पर मैं नहीं चला। ये फोर स्टैंजा की एक पोइम है और हर एक स्टैंजा में फाइव लाइंस हैं, फाइव सेंटेंसेस हैं। तो आए चलें देखते हैं इसमें क्या बयान किया गया है। तो स्टैंजा वन से हम स्टार्ट करते हैं। Two roads diverged in a yellow wood and sorry I could not travel and be one traveller. Long I stood and looked down one as far as I could to where it bent in the undergrowth. Two roads diverged in a yellow wood, मतलब कि दो रास्ते जो कि मुंतशिर होते हैं एक पीले जंगल में। यहाँ पर डाइवर्ज्ड का मतलब है मुंतशिर होना, वो रास्ते जो दो तरफ जाते हैं, एक रास्ता जो मुख्तलिफ रास्तों में मुंतशिर हो जाता है, बट जाता है, उसको हम कहते हैं diverged. And sorry I could not travel, और कहता है कि I am sorry that कि मैं रास्ता नहीं पार कर सकता क्योंकि मैं सिर्फ एक ट्रैवलर हूँ। Long I stood and look down one as far as I could, बहुत देर तक मैं खड़ा रहा और सोचता रहा और मैं जहाँ तक देख सकता था मैंने देखा। To where it bent in the undergrowth. Undergrowth का मतलब है जो कि दरख्त के नीचे छोटी छोटी जड़ी बूटियाँ, पौधे वगैरह उगे हुए होते हैं, उनको उनको देखता रहा और वहाँ तक देखा जहाँ तक कि ये रास्ता आगे से मुड़ जाता था। बहुत देर तक मैं खड़ा देखता रहा और सोचता रहा कि मैं कौन सा रास्ता इख्तियार करूँ।
हमारी ज़िंदगी में ज़रूर एक ऐसा मोड़ आता है जहाँ पे हम डाइवर्ज हो जाते हैं, सोच में पड़ जाते हैं कि हम किस जगह को, किस रास्ते को और किस चीज़ को हम चुनें, और उन दोनों रास्तों में से हमें ज़रूर एक ना एक चुनना ही पड़ता है। और उस दूसरे रास्ते के बारे में हम हमेशा अपनी लाइफ में सोचते हैं कि अगर मैं उस रास्ते पर गया होता तो मेरी लाइफ कैसी होती, उसका मैंने चुना होता तो आज इस जो रास्ता मैंने चुना है उससे अच्छी भी हो सकती थी और उससे बदतरीन भी हो सकती थी। इंसान की फितरत में भी यही शामिल है कि जिस चीज़ को वो ले लेता है, जो चीज़ उसे हासिल हो जाती है, वो उसके बारे में नहीं सोचता, उस चीज़ के बारे में सोचता है जो उसे नहीं मिली होती। इसलिए वो भी सोच में पड़ जाता है और खड़ा काफ़ी देर तक देखता रहता है। सेकंड स्टेंजा शुरू होता है तो उसमें ये कहता है, then took the other as just as fair and having perhaps the better claim because it was grassy and wanted wear, though as for that the passing there had worn them really about the same. इसके स्टार्ट में ही वो कहता है कि मैंने जिस रास्ते को मैं देख रहा था उसको मैंने नहीं लिया और दूसरे को मैंने चूज़ किया एक मुनसिफाना तरीके से, and having perhaps the better claim, ये सोचते हुए कि ये अच्छा होगा और मेरे लिए, मेरे हक़ में बेहतर साबित होगा, क्योंकि उसने ये रास्ता इसलिए लिया because it was grassy and wanted wear. तो इसने ये रास्ता ऐसे लिया कि सोचा उसने अपने दिमाग में कि वो एक ग्रासी रास्ता है और उसमें वांटेड वियर, उसमें कोई भी मतलब नहीं चला हुआ और घास वगैरह उसकी दबी हुई पाँव से नहीं है। उसने वो रास्ता चूज़ किया जिसमें ज़्यादा लोग नहीं चले थे। Though as for that the passing there had worn them really about the same. तो वहाँ ने, वहाँ उसने उसमें से गुज़रते हुए कहा कि ये भी वैसा ही आलमोस्ट रास्ता है जैसा कि दूसरा था, उसमें जस्ट ये था कि ग्रास वगैरह पाँव की निशानों की वजह से दबी हुई थी, ग्रासी वाला वो रास्ता नहीं था, इसमें कम लोग चले हुए थे इसलिए ये रास्ता ग्रासी था, तो उसने वो चूज़ किया। लेकिन आलमोस्ट दोनों सेम ही थे, दोनों पर बराबर ही घास उगी हुई थी, कुछ दबी हुई थी दूसरे रास्ते में से, लेकिन इसमें कुछ बेहतर थी, इसलिए उसने ये रास्ता चूज़ कर लिया। सेकंड स्टैंजा में उसने कहा है कि आलमोस्ट वो एक नतीजे पर पहुंच ही गया, उसने डिसीजन ले ही लिया कि वो दूसरे वाले रास्ते पर चलेगा। तो थर्ड स्टैंजा में वो कहता है, and both that morning equally lay in leaves no step had trodden black, oh I kept the first for another day, yet knowing how way leads on to way, I doubted If I should ever come back. Both that morning equally lay in leaves no step had trodden black. पिछले स्टेंजा में वो कहता है, पोइट हमारा कहता है कि वो दोनों सेम हैं और सेम कैसे हैं वो इस पैराग्राफ में, इस स्टेंजा में वो एक्सप्लेन कर रहा है कि उस मॉर्निंग, उस सुबह में, एक ये नया लफ्ज़ है हमारे लिए कि वो सुबह का टाइम है जब वो सफ़र कर रहा है। उस मॉर्निंग वो दोनों एक ही तरह के हैं, एक ही जगह पे लेटे हुए हैं, एक एक ही तरफ जा रहे हैं। And in leaves no step had trodden black, यानी कि जो रात के गिरे हुए पत्ते हैं उनको, उन पर कोई भी नहीं चला है अभी तक, किसी ने भी उनको पत्तों को पैर रख के कुचला नहीं है, इसलिए दोनों रास्ते सेम हैं। Oh I kept the first for another day. Third line में वो कहता है कि जो मैंने चूज रास्ता चूज़ नहीं किया वो उसके बारे में सोच रहा है। तो कहता है कि वो मैंने दूसरे को किसी और दिन के लिए रख लिया है कि मैं फिर कभी इस पर सफ़र करूँगा। Yet knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back. तो हमारा पोइट कहता है कि ये जानते हुए कि, कि शायद ही मैं कभी दोबारा इस पर वापस आ सकूँगा, लेकिन उसको ये उम्मीद है कि मैंने वो रास्ता तय करना है। ये रास्ता जो मैंने किया है वो अपने दिल को तसल्ली दे रहा है कि जो मैंने रास्ता सिलेक्ट किया है वो वाला बेहतर रास्ता उसके लिए साबित होगा, इसलिए मुझे डाउट है कि शायद ही मैं दोबारा वापस आऊँगा और उस रास्ते को आके कवर कर सकूँगा। फोर्थ स्टैंजा में वो कहता है कि I shall be telling this with a sigh somewhere ages and ages hence, two roads diverge in a wood and I I took the one less travelled by and that has made all the differences. Poet कहता है कि मैं एक ठंडी आह के साथ एजीज एंड एजीज गुजरने के बाद मैं ये बता रहा हूँ, बहुत लाइम लॉन्ग टाइम के बाद शायद ही मैं अगली नस्लों को बता रहा हूँ कि वहाँ पर एक रास्ता था जो कि दो रास्तों में डाइवर्ज हो रहा था एक जंगल में। And I I took the one less travelled by, मतलब कि स्पीकर ने वो रास्ता चूज़ किया जिस पर कम चले हुए लोग कम चले थे। And that has made all the differences. इस पैराग्राफ में वो तमाम के तमाम ये उसका समरी है एक तरह की, एक ओवरऑल व्यू बयान करता है कि मैं बहुत सारे एजेस के बाद मैं ये बयान कर रहा हूँ कि वहाँ पे एक दो रास्ते थे और मैंने वो रास्ता चूज़ किया जिस पर लोग कम चले हुए थे और that has made all the differences, और मेरे उस फैसले ने मेरी तमाम ज़िंदगी को बदल के रख दिया, तमाम डिफरेंसेस को क्लियर कर दिया, चाहे वो पॉजिटिवली हों या नेगेटिवली हों। So this was all the poem that he had described in very simple and thematic value.
by Robert Frost. So if you want these type of videos, please subscribe my channel and the, share this video. Also, don't forget to like and press the bell, bell icon so you can get all type of videos. और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है। होप that यह वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। और आप अगर कोई भी पोएम English literature में जिस टाइप की भी वीडियोस चाहते हैं वो आप कमेंट में बता सकते हैं। मैं आपकी उम्मीदों पर पूरा करने की बहुत कोशिश करूँगी। अल्लाह हाफिज़। Take care of yourself.